गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम saans saans mein baans उपवाचक पाठ पढ़ेंगे। एक जादूगर थे चंग की चंग चंगल नबा चंग की चंगल नबा। अपने जीवन में उन्होंने कई बड़े बड़े करतब दिखलाए। जब मरने को हुए तो लोगों से बोले, मुझे दफनाए जाने के छठे दिन मेरी कब्र खोद कर देखोगे तो तो कुछ नया सा पाओगे। कहा जाता है कि मौत के छठे दिन उनकी कब्र खोदी गई और उसमें से निकले बांस की टोकरियों के कई सारे डिज़ाइन। लोगों ने उन्हें देखा, पहले उनकी नकल की और और फिर नए डिज़ाइन भी बनाए। बांस पड़ता है बांस भरत भारत के विभिन्न हिस्सों में बहुतायत में होता है। भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में सातों राज्यों में बांस बहुत उगता है, इसलिए वहाँ वहाँ बांस की चीज़ें बनाए का बनाने का चलन भी खूब है। सभी समुदायों के भरण पोषण में इसका बहुत हाथ है। यहाँ हम खास तौर पर देश के उत्तरी पूर्वी राज्य नागालैंड की बात करेंगे। नागालैंड के निवासियों में बांस की चीज़ें बनाने का खूब प्रचलन है। इंसान ने जब हाथ से कलात्मक चीज़ें बनानी शुरू की, बांस की चीज़ें तभी से बन रही है। आवश्यकता के अनुसार इसमें बदलाव हुए हैं और अब भी हो रहे हैं। कहते हैं कि बांस की बुनाई का रिश्ता उस दौर से है जब इंसान भोजन इकट्ठा करता था। शायद भोजन इकट्ठा करने के लिए ही उसने ऐसी डलियानुमा चीज़ें बनाई होंगी। क्या पता बया बया जैसी किसी चिड़िया के घोंसले से टोकरी के आकार और बुनावट की तरकीब हाथ लगी हो। बांस से केवल टोकरियां ही नहीं बनती, बांस की खपचियों से ढेर चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे कि तरह तरह की चटाइयाँ, टोपियाँ, टोकरियाँ, बर्तन, बैलगाड़ियाँ, फर्नीचर, सजावटी सामान और जाल, मकान, पुल और खिलौने भी। असम में से ऐसे ही एक जाल जक जकाई से मछली पकड़ते हैं। छोटी मछलियों को पकड़ने के लिए इसे पानी की सतह पर रखा जाता है या फिर धीरे धीरे चलते हुए खींचा जाता है। बांस की खपच्चियों को इस तरह बांधा जाता है कि वे एक शंकु का आकार ले लें। इस शंकु का ऊपरी सिरा अंडाकार होता है। निचले नुकीले सिर पर खपच्चियाँ एक दूसरे में गुंथी हुई होती है। खपच्चियों से तरह तरह की टोपियाँ भी बनाई जाती है। असम के चाय बगा बागा बागानों के चित्रों में तुम्हें लोग ऐसी टोपियाँ पहने दिखे जाएंगे।
और हाँ, उनकी पीठ पर टंगी बांस की बड़ी बड़ी सी टोकरियाँ देखना भी भूलना नहीं। जुलाई से अक्टूबर घनघोर बारिश हो के महीने थे, यानी लोगों के पास बहुत सारा खाली वक्त या कहो आसमा आसमा आसपास के जंगलों से बांस इकट्ठा करने का सही वक्त था। आमतौर पर वे एक से तीन साल की उम्र वाले बांस काटते हैं। बूढ़े बांस सख्त होते हैं और टूट भी तो जाते हैं। बांस से शाखाएं और पत्तियां अलग कर दी जाती है। इसके बाद ऐसे बांसों को चुना जाता है जिनमें गांठें दूर दूर हो जाती है और दाओ यानी चौड़े चांद चांद जैसी फाल वाले चाकू से इन्हें छील कर खपच्चियाँ तैयार की जाती है। खपच्चियों की लंबाई पहले से ही तय कर ली जाती है। मसलन आसन जैसी छोटी चीज़ें बनाने के लिए बांस को हर एक गठान से काटा जाता है। बांस यानी बैम्बू। लेकिन टोकरी बनाने के लिए हो सकता है कि दो या तीन या चार गठानों वाली लंबी कपचियाँ काटी जाए, यानी कहाँ से का काटा जाएगा यह टोकरी की लंबाई पर निर्भर करता है। आमतौर पर खपच्चियों की चौड़ाई एक इंच से ज़्यादा नहीं होती है। चौड़ी खपच्चियाँ इसी काम की नहीं होती। इन्हें चीरकर पतली खपच्चियाँ बनाई जाती है। पतली खपच्चियाँ लचीली होती है। खपच्चियाँ चीरना उस्तादी का का काम होता है। हाथों की कलाकारी के बिना खपच्चियों की मोटाई बराबर बनाए रखना आसान नहीं है। इस हुनर को पाने में काफ़ी समय लगता है। टोकरी बनाने से पहले खपच्चियों को चिकना बनाना बहुत ज़रूरी है। यहाँ फिर दाव काम आता है। खपच्ची बाएं हाथ में होती है और दो दाव दाएं हाथ में। दाव का धारदार चिरा खपच्ची को दबाए रखता है और जबकि तर्जनी दावों के एकदम नीचे होती है। इस स्थिति में बाएं हाथ से खपच्ची को बाहर की ओर खींचा जाता है। इस दौरान दायां अंगूठा दावों को अंदर की ओर दबाता है और दाव खपच्ची पर दबाव बनाते हुए घिसाई करता है। तब तक खपच्ची एकदम चिकनी नहीं हो जाती। यह प्रक्रिया दोहराई जाती है। इसके बाद होती है खपच्चियों की रंगाई। इसके लिए ज़्यादातर गुड़हल, इमली की पत्तियों आदि आदि का उपयोग किया जाता है। काले रंग के लिए उन्हें आम की छाल में लपेटकर कुछ दिनों के लिए मिट्टी में दबाकर रखा जाता है। बांस की बुनाई वैसी ही होती है जैसे कोई और बुनाई। पहले खपच्चियों को चित्र में दिखाए गए तरीकों से आड़ा तिरछा रखा जाता है, फिर बाने को बारी बारी से ताने के ऊपर नीचे किया जाता है। उससे चेक का चेक का डिज़ाइन बनता है, पलंग की निवाड़ की बुनाई की तरह।
टूयल बन बुनना हो तो हर एक बाना दो या तीन तानों के ऊपर और नीचे से जाता है। इससे कई सारे डिज़ाइन बनाए जा सकते हैं। टोकरी के सिरे पर खपच्चियों को या तो चोटी की तरह गूंथ लिया जाता है या फिर और कटे सिरों को नीचे की ओर मोड़कर फंसा दिया जाता है और हमारी टोकरी तैयार। चाहो तो बेचो या घर पर ही काम ले लो। इस तरह हम किस तरह टोकरी बनाई जाती है बांस से, यह इस पार्ट से हमने सीखा है। तो बच्चों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मित्रों को शेयर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।